गाइस, क्रिकेट में अक्सर कहा जाता है कि यह रिकॉर्ड टूटने के लिए बनते हैं और ऐसे ही कुछ रिकॉर्ड्स IPL 2022 में देखने को मिले जिसे खिलाड़ियों ने तोड़कर नया कीर्तिमान बनाया। और ऐसे ही कुछ रिकॉर्ड्स मैं आपको बताने वाला हूँ जिसे सुनकर आप बोलोगे।
मजा आया।
Fact number 1, guys, IPL 2022 में CSK versus KKR के बीच खेले गए पहले ही मैच में MS Dhoni ने 9 साल पुराना रिकॉर्ड तोड़ दिया। उन्होंने इस मैच में 50 लगाकर इंडिया की तरफ से IPL में 50 लगाने वाले सबसे ओल्डेस्ट प्लेयर बन गए। उन्होंने जब ये 50 लगाई तब वे 40 साल 262 दिनों के थे और इससे पहले ये रिकॉर्ड राहुल द्रविड़ के नाम था। उन्होंने 2013 में 40 साल 116 दिन की उम्र में 50 लगाई थी और ओवरऑल रिकॉर्ड एडम गिलक्रिस्ट के नाम है। उन्होंने 2013 में ही RCB के अगेंस्ट 85 रनों की पारी खेली थी। तब उनकी उम्र 41 साल 181 दिनों की थी और आज 10 साल बाद भी ये रिकॉर्ड नहीं टूटा है। Fact number 2, guys, Jos Buttler ने इस साल IPL में 4 सेंचुरी और 4 हाफ सेंचुरी की मदद से 863 रन बनाए और उन्होंने ऐसा करते ही वो IPL में सबसे ज़्यादा रन बनाने वाले विदेशी प्लेयर बन गए। उन्होंने डेविड वार्नर का 6 साल पुराना 848 रनों का रिकॉर्ड तोड़ दिया। Fact number 3, guys, IPL 2022 में GT versus RR के फाइनल मैच में 1,04,859 लोग मैच देखने नरेंद्र मोदी स्टेडियम पहुंचे थे और ये ऑफिशियली क्रिकेट हिस्ट्री का सबसे ज़्यादा अटेंडेंस वाला मैच बन गया। इससे पहले ये रिकॉर्ड इंडिया वर्सेस पाकिस्तान के कोलकाता में खेले गए मैच में था। वहाँ लगभग 1 लाख ऑडियंस मैच देखने पहुंची थी। फैक्ट नंबर 4, गाइस, इस साल IPL में अब तक के सबसे ज़्यादा 8 शतक लगाए गए, जिसमें Jos Buttler ने 4, KL Rahul ने 2, क्विंटन डी कॉक और रजत पाटीदार ने एक एक शतक लगाया था। और इससे पहले ये रिकॉर्ड 2016 में 7 शतकों का था। उसमें विराट कोहली ने 4 और AB de Villiers, Quinton de Kock, Steven Smith ने एक एक शतक लगाया था। फैक्ट नंबर 5, गाइस, इस साल IPL में चौकों और छक्कों की बारिश हो रही थी और इसी वजह से इस IPL में अब तक के सबसे ज़्यादा 1062 सिक्स मारे गए और इससे पहले ये रिकॉर्ड 872 सिक्सेस का था जो 2018 में बनाया गया था। Fact number 6, guys, Yuzvendra Chahal ने इस IPL में 27 विकेट्स लेकर एक IPL season में सबसे ज़्यादा विकेट्स लेने वाले स्पिनर बन गए। इससे पहले ये रिकॉर्ड imran Tahir के नाम था। उन्होंने 2019 का IPL में 26 विकेट्स लिए थे। Fact number 7, guys, IPL 2022 की क्लोजिंग सेरेमनी में 66.44 मीटर्स की जर्सी को मैदान में कुछ देर तक रखा गया था और ये आज तक की सबसे बड़ी क्रिकेट जर्सी है और इसका official record Guinness World Record में the biggest jersey in cricket के नाम से दर्ज किया गया है। ये मेरा पहला लॉन्ग वीडियो था और ऐसे ही कुछ वीडियोस इस चैनल में आने वाले हैं, तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। तो फिर मिलेंगे।